चिल दोस्तों आज किस वीडियो में जानेंगे प्रस्टों को कैसे सिंपली याद करना है याद करने का दस आसान से आसान तरीका बताऊंगा और याद दखे कितना भी हार्ड कोश्चन क्यों ना हो सिंपली आपके दिमाग में बैठ जाएगी याद करना है कि आपको एक जान में पुरी तरह सब लिख कर चले है पुरा नमबर उठा ले इसी पर बात करेंगे इसलिए इस वीडियो को बावो सुर्शन तक जोर देखेगा आप चाहते हैं कि सारा प्रस्टों हमेशा हमें याद रहे तो इसके लिए आपको यह 10 टिफ्स जानना जोरी है सबसे पहली बात है उठ्सुकता बढ़ा है देखो किसी भी चीज को जानने के लिए शिखने के लिए आपका अंदर उठ्सुकता होनी चाहिए उठ्सुकता का मतलई कि रूची होना चाहिए आपका अंदर अगर रूची नहीं है ना आपके अंदर जिख्यासा नहीं है ना आपके अंदर एक उठ्सुकता नहीं है ना तो कभी आगे नहीं बरफा होगे इसलिए पहले जीस चीव को पढ़ जाएं उसमें उत्सुकता जगा है कि नहीं मुझे ये पढ़ना है उसमें रूची जगा है जैसे तीन घंडे का फिल्म देख लेते हैं पता है तीन घंडे का फिल्म आप पूरी होसी मजाक के साथ कहा है देख पाते हैं पूरा एकदम से चीज़ को याद करना चाहते हैं परिश्क रूची जगा अपने उत्सुकता को बढ़ा कि मुझे याद करना हैं मुझे याद करना है यह पहला काम क् detecting स्डेनि कई बार आपके दिमाग में कोई चीए चप्ती कब जब सांत महौल होती है। आपको भी सांत महौल में पढ़के देखीगा, कभी दस बखलोल लगी कई बीच में पढ़के देखीगा, कभी आगे नहीं बढ़ पाएंगे। कई बच्चों के पास का आता है कि अपना एक सेप्रेट रूम नहीं होता है पढ़ने के लिए जिसके कान से उनका उतना महौल अच्छा नहीं होते हैं जहां गरजी आप पढ़ते हैं अगर दस बच्चों के सामने पढ़एं तो उतना पाई में मजा नहीं आती है। जब भी अगर चार पाज को लड़के के संग बढ़ते हैं अगर मुवाईल लेका बढ़ते हैं तो आपका द्यान बढ़केगा तो इस सब चीज से आपको दूर रहा हैं उसके बाद रात को सोनी से पहले पढ़े अब मैं क्यूं बोलाओ कि अगर मालों आप 10 बजे ही सोते हैं तो सो कि छीज को देखता आपको कब लगना करके देखिए बाबु यह कि आप शोने से पहले जिस चीज को पढ़े रहते हैं जो काम किये रहते हैं वही सपनाओं में आता है सपनाम हो यह आता है अगर सबीन भनिया फिल्म देख लिए फिल्म देख लिए सोरियर आई थी तो आपका चेप्टर से उसको क्या कर आदे गंटा पढ़ लो पढ़ने के बाद सोजाओ वो चीज़ आपके दिमाग में कहीं न कहीं सपना करूप में आएगी और सपना करूप में आएगी फिर सुबा उठकर जब पढ़ेंगे तो जो चीज़े आपको समझ मनी आ रही थी सोने स आपके दिमाग में चप जाएगी दिमाग में बैठ जाएगी और इससे अच्छा कोई तरीका आपको नहीं बता सकता है याद करने का तो यह आपका था चौथा तरीका अब पांच्वा तरीका विशाय को अपने जिन्दगी के साथ जोर कर समझे अब यह तरीका देखो कित करना तो उसको अपने जीवान करा आपको हिस्सा मन करने की मांन कर चलना है हिस्सा मूं को बरने का तब याद करना का चाहते हैं तो प्रतिक करता में निश्ट रहता है आप उस काम करते हैं किसी भी चीज पर णुप करते हैं। जब वह आप से शंभन दित होगा तो कई न कई आप परहाई की अपने जीवन का हिस्फा मने के पढ़े सारे बढ़ता है। और चठी बात है रिवीज़न को पूए प्रस्टी बहुत जली होगे रैइंग सुधर जाएगी और सात में आपको राइटिंग लिखने का इस प्रश्रेक नो मैं वैंने जाता है कभर करने ही कुर्सिस करें खी गना कर दिन लिए चेपटर को दोहराना हुए याद भी पहले चेपटर को पढ़ लिया नहीं याद हो जब तक आपको पढ़ना है अगर अगर माली जी पहला चेपटर को पर लिया पूरा याद कि आपका उसके पढ़ती ध्यान बना रहेगा आंता पढ़के छोड़ दी एक मेन एक बाद खोले फिर भूला जाएंगे तो कि पढ़े हुए चेप्टर को दोराते रहना था कि आपको माइंड में बैठे रहे और उसके बाद नवी बाते जोड़ जोड़ से बोल कर पढ़े क उसको समझ कर पढ़े तो इससे क्योंते ही याद हो जाती है और उसको दस भी बाते लिखकर याद करना यह सबसे इंपॉर्णी चीजिए जो चीए आपको नहीं याद करें इसको मतलब रिविजन भी कह सकते हैं उसका नोट्स बनाते चले हमालों कि दस कोश्चन मुझे या याद करने का और इसमें से सबसे इंपॉर्णी चीज आपका था यह चोथा रात को सोने से पले जो प्रस्त नहीं याद हो रही है उसको आप याद करके फिर सोजा फिर सुबह में याद करें आपके दिमाग में बैट जाएगा अराम से और उसके बाद एडिविजन पर फो बस इस वीडियो को भारत के हर कोने तक फैला ना है ताकि मेरी आवाज हर विद्दार्थी तक पहुंच सके और सारे विद्दार्थी त्यारी कर सके और समझ सके कैसे याद करने का एक तरीका होता है और कैसे बचे याद करते तब आपको कम से को इस वीडियो को सेर कर दिज झाल झाल झाल